गाइस कैसे हो आप सब? होप आप लोग अच्छे होंगे। तो जैसा मुझे किसी भी ऑफ़र के बारे में पता चलता है तो मैं स्टार्टिंग में मेंशन कर देती हूँ कि अगर किसी को नहीं जानकारी होगी तो वो जानकारी ले लें। तो ओली बोर्ड ने क्या किया है कि अब इन्होंने अपनी वैलिडिटी बढ़ा दी है है ना। ये जो गुड़ी पड़वा उत्सव महोत्सव अपना है ना, एक पर्व है, इसके उपलक्ष्य में एक अप्रैल से लेके चार अप्रैल तक के बीच में अगर आप इनके प्रोडक्ट बाई करोगे तो आपकी वैलिडिटी बढ़ जाएगी। यानी कि अगर छः महीने की वैलिडिटी ओली बोर्ड प्रोवाइड कराते थे तो अब ये बढ़ के बारह मंथ मिल जाएंगे। अगर आप बारह मंथ वाला लेते हो तो आपकी वैलिडिटी दो साल तक रहेगी, ठीक है। तो आप देख लेना, आपको बाई करनी है नहीं करनी है, हाँ लिंक दे देती हूँ डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में, आपको जैसा भी लगे आप कर लेना, ठीक है। मेरा जो काम रहता है मैं थोड़ा बहुत आपको इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ। चलो अब बढ़ते हैं अपने editorial की तरफ। तो आज मैं स्टार्ट करूँगी अपना वो कैब से, है ना। तो देखो क्या है कोहेशन। कोहेशन मतलब होता है एकजुटता, यूनिटी। कोहेशन याद रखना, कोहेशन, कोहेशन मतलब एकजुटता, कोहेशन। देखो क्या है कि छः सात लोग हैं, है ना, एक दो, ये राम है, ये श्याम है, ये सीता है, ये मोहन है, ये राधे श्याम है, ये राधे रसिया है, है ना, ये पाँच सात लोग हैं, है ना। तो अब बोलोगे कि ये क्या है, ये क्या है, कोहेशन में है। किस में है? कोहेशन में है। याद रखना कि मैंने छः सात लोगों का नाम बताया था और उनको बोला था वो क्या है, कोहेशन में है, यानी कि वो क्या है, एकजुट है, स्टिक टुगेदर है, टुगेदरनेस है, यूनिटी है उनके अंदर, सॉलिडिटी है अंदर, उनके अंदर बॉन्ड है। क्या क्या है इनके अंदर, क्या क्या इनके अंदर है, यूनिटी है, है ना, कोहेशन तो है ही है, कोहेशन तो है ही है, इसके अलावा अलावा उनके अंदर यूनिटी है और सॉलिडिटी है। ये और ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इम्बैलेंस, इम्बैलेंस मतलब असंतुलन, असंतुलन जैसे आपने बोला कि मेरी लाइफ क्या है, इम्बैलेंस है, मेरी लाइफ क्या है अभी इम्बैलेंस है, मेरी लाइफ क्या है अभी इम्बैलेंस है और मुझे इसे कोहेशन करना है, यानी कि एकजुट करना है, मुझे अपनी लाइफ को एकजुट करना है। डिस्पैरिटी है, वेरिएंस है मेरी लाइफ में, अनइवनेस है, पोलैरिटी है, कंट्रास्ट है, वेरिएशन है, ठीक है। इसके बाद बिमस्टेक, ये मीटिंग की बात हो रही है, बिमस्टेक। इसके बाद होता है एस यू एच, एस यू एच मतलब होता है शांत करना। कोई बहुत तेज़ी से भड़का हुआ इंसान है उसको क्या करना, एस यू एच करना, क्या करना, एस यू एच करना। रिलीफ देना, ईज करना, एलिविएट करना, एलिविएट मतलब होता है कम करना, एलिविएट मतलब होता है कम करना, सूथे करना, सूथे मतलब शांत करना, मिटिगेट करना, कम करना, डैम्पेन कम करना, ठीक है। ये सारे इसके साइनोनिम्स हैं। एप्रीहेंशन, एप्रीहेंशन मतलब होता है चिंता। हम बोलते हैं ना कि हमें बहुत ज़्यादा चिंता है, यानी कि हम बहुत ज़्यादा एप्रीहेंसिव हैं, हमारी बहुत ज़्यादा एप्रीहेंशन है, हमारी बहुत ज़्यादा चिंताएं हैं। तो एप्रीहेंशन है, क्या क्या है, हमें एप्रीहेंशन है, चिंता है अपनी लाइफ को लेके। इसके बाद है एडोप्टेशन। एडोप्टेशन मतलब होता है कि किसी चीज़ को ग्रहण करना, एडॉप्ट कर लेना, अपना बना लेना। क्या करना, आप बोलते हो ना कि हाँ मैंने, मैं इस बच्चे को एडॉप्ट करने वाला हूँ, यानी कि अपना बनाने वाला हूँ। इसके बाद है चार्टर। चार्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है। चार्टर जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट वोकैब है, जिसका मतलब होता है घोषणा पत्र, कॉन्स्टिट्यूशन कोड।
है ना। Canon, body of law, system, ये मत याद करो, बस ये इतना याद रखो कि चार्टर मतलब होता है घोषणा पत्र, ठीक है। इसके बाद सबमिट, सबमिट मतलब तो सम्मेलन होता है। अनसर्टेनली ये होता है अनिश्चितता, अनिश्चित यानी कि आपकी लाइफ में क्या है, अनसर्टेनली है, तो वो क्या है आपकी अनसर्टेनिटी है। क्या है अपना अनसर्टेनिटी, अनसर्टेनिटी मतलब होता है अनिश्चितता, यानी कि आप बोलते हो ना कि मेरी लाइफ क्या है, अनसर्टेन है, अनिश्चित है, कि आगे अगले पल क्या हो जाए मुझे भी नहीं पता, ठीक है। इम्पार्ट, इम्पार्ट मतलब होता है प्रदान करना, याद रखना बहुत ही important word meaning impart, impart मतलब होता है प्रदान करना, है ना। इम्पार्ट मतलब प्रदान करना, इम्पार्ट मतलब प्रदान करना, गिव करना, बेस्टो, बेस्टो मतलब होता है प्रदान करना, कन्फर करना, ग्रांट करना, लेंड करना, है ना। बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना आप लोग ये इम्पार्ट। इसके बाद होता है फिर है अपना विजन। विजन मतलब होता है दृष्टिकोण। आप बोलते हो ना कि किसी सरकार का क्या विजन है, यानी कि वो कितना दूर तक, कितना आगे तक सोच सकता है, उसकी बात हम करते हैं। इसके बाद होता है पिलर। पिलर मतलब होता है आधार। जब घर बनता है तो लोग बोलते हैं ना कि तुम्हारा पिलर कितना मजबूत है, यानी कि तुम्हारा आधार कितना मजबूत है, स्तंभ कितना मजबूत है, तो पिलर मतलब होता है आधार। डेजिग्नेटेड, डेजिग्नेट, डेजिग्नेटेड मतलब होता है कि स्पेसिफाइड किया हुआ, निर्दिष्ट किया हुआ, ठीक है। रिवाइव, रिवाइव्ड हमने कई बार पढ़ा है। रिवाइव मतलब होता है पुनर्जीवित करना, है ना, पुनर्जीवित करना, पुनः अच्छा कर देना, कोई सिचुएशन खराब है उसको अच्छे सिचुएशन में ला देना, यानी कि उसको रिवाइव कर देना। एस्पिरेशन, एस्पिरेशन आप बोलते हो ना कि मेरी लाइफ में बहुत सारी एस्पिरेशन है, यानी कि मेरी लाइफ में बहुत सारी महत्वाकांक्षाएं हैं, एम है, एम्बिशन है, एक्सपेक्टेशन है, इंक्लाइनेशन है, ये सारी चीज़ें मेरी लाइफ में हैं। ओरिएंटेशन, ओरिएंटेशन मतलब होता है दिशा निर्देश, है ना, ये अपना हो गया दिशा निर्देश। इसके बाद होता है इंस्टॉलमेंट। इंस्टॉलमेंट आप बोलते हो ना कि स्टॉल हो गया है, चीज़ें स्टॉल हो गई है मेरी लाइफ में, यानी कि चीज़ें मेरी लाइफ में रुक गई हैं, तो इंस्टॉलमेंट मतलब होता है रुका हुआ। एक कंपनी, एक कंपनी मतलब होता है के साथ होना, के साथ होना, है ना, इतना याद रखो कि एक कंपनी मतलब होता है के साथ होना। इनहेरेंट, इनहेरेंट मतलब होता है अंतर्निहित, है ना, जो आपके अंदर ऑलरेडी है चीज़ें, वो क्या होती है आपकी इनहेरेंट होती है। जैसे आप क्या हो, आप बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट हो तो पहले से, बचपन से ही, तो वो होता है आपका इनहेरेंट क्या खूबी, ऐसा खूबी जो जन्मजात हो, जो पहले ही से हो, बाहर से नहीं डाला गया है। रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्ट मतलब होता है प्रदर्शित करना। रोहिंग्या यहाँ पे हटा दो, रोहिंग्या मुस्लिम की बात हो रही है। वीकेन, वीक मतलब होता है कमज़ोर, है ना, तो यहाँ पे वीक से बन गया वीकेन। बायलेटरल मतलब, मतलब मैंने बहुत बार पढ़ा है, जिसका मतलब होता है द्विपक्षीय। टाइज मतलब होता है संबंध, है ना, टाइज मतलब क्या होता है संबंध। सीक, सीक मतलब होता है मांगना, हमने कई बार पढ़ा है। सीक मतलब होता है मांगना, एस डबल ई के, सीक मतलब मांगना।
रिपेट्रेशन, रिपेट्रेशन मतलब होता है प्रत्यावर्तन, है ना। इसका the return of someone to their own country, यानी कि मान लो इंडिया का कोई पर्सन है और पाकिस्तान में जाके फंस गया, अब पाकिस्तान वालों ने इनको वापस किया है ना, जैसे अभिनंदन सर थे हमारे, वो जो थे पाकिस्तान में, पाकिस्तान के लोगों ने इनको कब्जा कर लिया, तो पाकिस्तान ने उन्हें वापस कर दिया, तो उसको क्या बोलेंगे, रिपेट्रिएशन, ठीक है, रिपेट्रिएशन, रिपेट्रिएशन यानी कि प्रत्यावर्तन। रिफ्यूजी, रिफ्यूजी मतलब होता है शरणार्थी, है ना, जो शरण लेके रहते हैं दूसरे दूसरे कंट्री में। नेपिडो, ये हटा दो। डिक, इसके बाद है अपना डिक्लाइन, डिस इंक्लाइन, डिस इंक्लाइन मतलब होता है अनिच्छुक होना, यानी कि आप क्या हो, किसी चीज़ में डिस इंक्लाइन हो, यानी कि इंक्लाइन, इंक्लाइन मतलब होता है, देखो इंक्लाइन का अगर मतलब हो देखो तो होता है कि झुकाव होना किसी चीज़ की तरफ। अब उसी का आप डिस कर दिए, अलग यहाँ पे लगा दिए, थोड़ा सा तीन वर्ड बढ़ा दिए, तो इसका मतलब होता है कि उसकी तरफ अनिच्छुक हो जाना। प्ली, प्ली मतलब होता है दलील देना, क्या होता है रिक्वेस्ट करना, कॉल करना, सोसिलेशन करना, इन्वोकेशन करना, ठीक है। अनलाइक, अनलाइक मतलब होता है के भिन्न, अनलाइक, लाइक मतलब होता है के समान और अनलाइक उसका अपोजिट से भिन्न, यानी कि डिफरेंट। हॉस्टिलिटी, हॉस्टिलिटी हमने कई बार पढ़ी है, जिसका मतलब होता है शत्रुता। इसके बाद है अपना रिलेटिवली, रिलेटिव, रिलेटिवली मतलब होता है कुछ हद तक, कुछ हद तक, quite fairly, reasonable, rather, somewhat. Free of, free of मतलब होता है मुक्त। स्पेयर, स्पेयर मतलब होता है क्षेत्र, स्पेयर मतलब होता है क्षेत्र, स्पेयर मतलब होता है क्षेत्र, याद रखिएगा। ये मैंने बना दिया, ये मैंने क्या बना दिया, स्फीयर बना दिया। इसके बाद अपना क्या होगा, गिवन, गिवन हमने कई बार पढ़ा है। गिवन मतलब होता है ध्यान में रखते हुए, हमने बहुत बार पढ़ लिया, मुझे लग रहा है कि छः सात बार पढ़ लिया। कॉम्प्लेक्सिटी, कॉम्प्लेक्सिटी मतलब होता है जटिलता, है ना, कॉम्प्लेक्सिटी, कॉम्प्लेक्सिटी मतलब होता है जटिलता। अब मैं इन सारी चीज़ों को editorial में भी पढ़ाऊंगी और रिवीजन कराऊंगी। जियोपॉलिटिकल, जियोपॉलिटिकल मतलब होता है भू राजनीतिक, यानी कि रिलेटिंग टू पॉलिटिक्स, यानी कि जी, जियोपॉलिटिकल मतलब होता है कि जो राजनीति से संबंधित हो। सस्टेन, सस्टेन मतलब होता है बरकरार रखना, है ना। सस्टेन मतलब बोलते हैं ना कि हमने इन चीज़ों को सस्टेन रखा है, यानी कि बरकरार रखा है, यानी कि उसको कंटिन्यू कर रहे हैं निरंतर। इम्पेडमेंट, इम्पेडमेंट मतलब होता है बाधा, बहुत बार हमने पढ़ा, बहुत बार। और इम्पेडमेंट का जो है hindrance, obstruction, obstacle, barrier, bar, ये सब याद करोगे, ठीक है। ये सारे वर्ड्स मीनिंग याद करोगे, क्या क्या है, hindrance, obstruction, obstacle, barrier, bar, सब कुछ। आउटकम, आउटकम मतलब परिणाम। बताओ तुम इतनी ज़्यादा मेहनत कर रहे हो, आउटकम इसका कैसा होगा, बढ़िया होगा। आउटकम मतलब होता है परिणाम, रिजल्ट। इंगेजमेंट, इंगेजमेंट मतलब होता है सहभागिता, है ना। सब अगर किसी चीज़ में आप इंगेज नहीं रहोगे, यानी कि उसमें पार्ट नहीं करोगे, तो कैसे चीज़ें आगे बढ़ेंगी। वही हो रहा है कि भाग लेना, पार्टिसिपेट करना। स्पिल ओवर हमने कई बार पढ़ा है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड मीनिंग है। स्पिल ओवर मतलब होता है अन एन अनएक्सपेक्टेड कंसिक्वेंस यानी कि ऐसा परिणाम जो अनएक्सपेक्टेड हो, जिसकी हमने उम्मीद नहीं की हो। आप प्रिपरेशन कर रहे हो कलर की और आपकी जॉब हो जाती हो हो जाती है पीओ में, तो ये क्या है आपके लिए? स्पील ओवर है, स्पाइल ओवर है, ठीक है, स्पाइल ओवर है। प्रोनाउंसिएशन इसका स्पाइल ओवर ही होगा, स्पील ओवर नहीं होगा, ठीक है। कॉल, कॉल मतलब होता है मांग करना। इसके बाद होता है आउटलाइन, हमने कई बार पढ़ा है आउटलाइन, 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 आउटलाइन यानी कि चीज़ों को चीज़ों को रेखांकित करना, यानी कि चीज़ों को हाईलाइट करना, ठीक है। इसके बाद होता है बोल्स्टर, बोल्स्टर मतलब होता है प्रबल करना, यानी कि बोल्स्टर मजबूत करना चीज़ों को, बोल्स्टर मजबूत करना चीज़ों को, स्ट्रेंथन करना, सपोर्ट करना, रेनफोर्स करना। क्या क्या याद कर लोगे, ये तो इम्पोर्टेंट है, ठीक है, और बोल्स्टर तो इम्पोर्टेंट है ही है। स्पैन, स्पैन मतलब होता है विस्तृत, है ना, इस विस्तृत सम्मिलित करना, स्पैन मतलब होता है विस्तृत सम्मिलित करना। चीज़ों को देखते जाओ, देखते जाओ, जब मैं editorial में पढ़ाऊंगी ना तो बहुत अच्छे से याद होगा। इसके बाद होता है रिसोर्स रिच, इसका मतलब होता है संसाधन समृद्ध, इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है। ड्रामेटिक, ड्रामेटिक मतलब होता है यहाँ पे काफ़ी, ड्रामेटिक जो editorial में यूज़ हुआ है ना उसका मतलब है यहाँ पे काफ़ी, इनफ। गेन, गेन मतलब होता है फ़ायदा, हमने कई बार पढ़ा है। कोस्टल, कोस्टल मतलब होता है तटीय, यानी कि जो तट का यानी कि समुद्र का जो आखिरी छोर होता है ना वो होता है अपना। इकोसिस्टम यानी कि एक कॉम्प्लेक्स नेटवर्क और इंटरकनेक्टेड सिस्टम, यानी कि एक ऐसा सिस्टम, एक ऐसा तरीका जो आपस में जुड़ा हुआ है और क्या है, बहुत ही ज़्यादा जटिल है। इसके बाद होता है अपना in addition to, in addition to का मतलब होता है के अतिरिक्त, के अलावा। पोटेंशियल, बताओ तुम्हारी पोटेंशियल कितनी है, यानी कि तुम्हारी क्षमता कितनी है, क्या तुम पीओ बन सकते हो या फिर क्लर्क बन सकते हो, तुम्हारा पोटेंशियल कितना है। कोई बोलता है ना तुम अपनी पोटेंशियल के अनुसार काम करो, कैपेबिलिटी, कैपेसिटी, एबिलिटी, इंटर। इसके बाद है इंट्रा रीजनल, इंट्रा रीजनल मतलब होता है कि विद इन अ रीजन, यानी कि रीजन के अंदर, किसी क्षेत्र के अंदर। वॉक अवे अपना फ्रेजल वर्ब है, मतलब होता है छोड़ देना। जब आप प्रिपरेशन करते हो तो लोग आपको क्या करते हैं, वॉक अवे कर देते हैं। क्या कर देते हैं, वॉक अवे कर देते हैं। क्या कर देते हैं, वॉक अवे कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद है अपना विलिंगनेस, विलिंगनेस मतलब होता है इच्छा, यानी कि बताओ तुम्हारी विलिंगनेस क्या है, तुम्हारी इच्छा क्या है, विलिंगनेस मतलब होता है इच्छा। अब मैं इसको रिपीट करूंगी, देखना बहुत अच्छे से हम लोग याद करेंगे। कोहेशन, कोहेशन मतलब मैंने क्या बताया, कोहेशन मतलब मैंने बताया था एकजुटता, यूनिटी है। मैंने बताया था ना कि सात आठ लोग क्या है, कोहेशन है, यानी कि एकजुट है। क्या है, एकजुट है। तो कोहेशन एंड कोऑपरेशन यानी कि एक दूसरे को सपोर्ट करना, यानी कि एकजुटता और एक दूसरे को सपोर्ट करना किस चीज़ पे, ऑन पावर इम्बैलेंस। इम्बैलेंस मतलब होता है असंतुलन, असंतुलन, इम्बैलेंस यानी कि बैलेंस आपका बिगड़ गया है तो वो क्या हो गया, इम्बैलेंस हो गया। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि एकजुटता और कोऑपरेशन किसमें, बिम्स्टेक का जो संतुलन बिगड़ गया है ना, असंतुलन हो गया, उसके विषय में हम बात करेंगे।
क्या कह रहा है? India must assuage any apprehensions of power imbalance among member of BIMSTEC. Assuage मतलब होता है कम करना, है ना। एस्यूज मतलब क्या होता है? कम करना। एस्यूज मतलब क्या होता है? कम करना। कोहेशन मतलब क्या होता है? एकजुट होना। इम्बैलेंस मतलब क्या होता है? असंतुलन होना। एस्यूज मतलब क्या होता है? कम करना, शांत करना। एस्यूज मतलब क्या होता है? कम करना, शांत करना। तो भारत को क्या करना चाहिए? कम करना चाहिए। चाहिए के लिए यहाँ पे मस्ट हो गया। क्या कम करना चाहिए? एनी अप्रीहेंशन। अप्रीहेंशन मतलब होता है शंका। अप्रीहेंशन मतलब होता है शंका, शंका। अप्रीहेंशन मतलब होता है शंका। कोहेशन मतलब होता है एकजुटता। कोहेशन मतलब होता है एकजुटता। कोहेशन मतलब हो एकजुटता। एस्यूजन मतलब होता है कम करना। अप्रीहेंशन मतलब होता है शंका, ठीक है। तो भारत को क्या करना चाहिए? कम करना चाहिए किसी भी शंका को। पावर इम्बैलेंस यानी कि जो ताकत है, जो शक्ति है, है ना, जो शक्ति बांटी गई है उस शक्ति में जो इम्बैलेंस असंत असंतुलन बनाया जा रहा है किसके बीच में? मेंबर्स ऑफ बिम्स्टेक, यानी कि बिम्स्टेक के जो मेंबर्स हैं उनके पावर शेयरिंग में, पावर में जो इम्बैलेंस बन रहा है ना, इस चीज़ की शंका को भारत को क्या करना चाहिए? कम करना चाहिए, ठीक है। तो हमने क्या क्या पढ़ा? कोहेशन एकजुटता, एस कम करना, एप्रीहेंशन शंका, इम्बैलेंस असंतुलन, ठीक है। अब आगे पढ़ते हैं। द एडॉप्शन, एडॉप्टेशन, एडॉप्ट मतलब होता है प्राप्त कर लेना, अपना बना लेना, स्वीकृत कर लेना, ठीक है। तो the adaptation of charter, charter मतलब क्या बताया था मैंने? चार्टर मतलब क्या बताया था? इसका मतलब मैंने बताया था घोषणा पत्र। क्या बताया था मैंने? घोषणा पत्र। क्या बताया था मैंने? घोषणा पत्र। चार्टर मतलब होता है घोषणा पत्र। तो हमने एडॉप्ट कर लिया, अपना बना लिया, है ना, एडॉप्ट कर लिया किसको? घोषणा पत्र को। At the fifth Bay of Bengal initiative, यानी कि एक fifth Bay of Bengal initiative हुआ है ना। इनिशिएट मतलब होता है नई चीज़ों को लाना। For multi sectoral technical and economic cooperation summit promises to re energize the 25 year old grouping at a time of growing global uncertainties, है ना। अनसर्टेनिटीज मतलब क्या होता है? जिस जो सर्टेन ना हो, निश्चित ना हो, अनिश्चित हो, क्या हो? जो अनिश्चित हो, जो अनिश्चित हो, जो अनिश्चित हो, ठीक है। क्या कह रहा है कि हमने अडॉप्ट कर लिया क्या? घोषणा पत्र को। कहाँ पे? Fifth Bay of Bengal initiative एक हुआ, आ, किसके लिए? मल्टी सेक्टरल टेक्निकल और इकोनॉमिक, यानी कि बिम्स्टेक में हम क्या, बिम्स्टेक का ये फुल फॉर्म है, है ना, ये बिम्स्टेक का फुल फॉर्म है। बिम्स्टेक का फुल फॉर्म क्या है? यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से। तो हमने एक घोषणा पत्र, घोषणा पत्र का एडॉप्टेशन कर लिया कहाँ पे? बिम्स्टेक समिट में। जो क्या प्रॉमिस करता है, हमारा मेन सब्जेक्ट क्या है? द द एडॉप्टेशन है ना, जो सिंगुलर है, तो इसका यहाँ पे हो गया मेन वर्ब है ना। तो ये जो एडॉप्टेशन है ये प्रॉमिस करता है, वादा करता है किस चीज़ की, कि ये दोबारा से री एनर्जाइज कर देगा, यानी कि एनर्जी डाल देगा, है ना। एनर्जी री एनर्जाइज मतलब दोबारा से एनर्जी डाल देना किस चीज़ में, जो 25 ईयर ओल्ड पुराना हमारा जो ग्रुपिंग है, यानी कि ये जो हमारा ग्रुप है बिम्स्टेक का, वो कितने साल पुराना है, 25 साल पुराना है, है ना। इसमें क्या करेगा, एनर्जी डाल देगा। उस समय पर, एट ए टाइम मतलब होता है उस समय पर, ऑफ ग्रोइंग ग्लोबल अनसर्टेनिटी, जहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, बहुत ही ग्लोबली अनिश्चितता है, यानी कि पूरे भा-, पूरे वर्ल्ड में अभी कोई भी चीज़ें निश्चित नहीं है। उस समय पे हमने क्या किया, एक घोषणा पत्र को अडॉप्ट किया जो कि क्या करता है, बिम्स्टेक के जो ग्रुप है उसको क्या करता है, दोबारा से एनर्जेटिक देता है, दोबारा से उसे एनर्जाइज कर देता है, ठीक है। तो हमने क्या क्या सीख लिया, कोहेशन मतलब होता है एकजुटता, इम्बैलेंस मतलब होता है असमानता, ठीक है, असंतुलन, ठीक है। इसके बाद असियोज मतलब होता है कम करना, एप्रीहेंशन मतलब होता है शंका, ठीक है। इसके बाद चार्टर मतलब होता है घोषणा पत्र, अडेप्टेशन मतलब होता है स्वीकृति दे देना। इसके बाद होता है प्रॉमिसेज, वादा करना, अनसर्टेनिटीज यानी कि जो सर्टेन ना हो, निश्चित ना हो, अनिश्चित हो, ठीक है। इतना हमने याद कर लिया, आगे पढ़ते हैं। जब द चार्टर, अब यहाँ पे चार्टर क्या हो गया, नाउन हो गया, क्योंकि आर्टिकल द लगा है यहाँ पे, जो अनिश्चित जो घोषणा पत्र है, एंड इंडिया डिसीजन, और भारत का जो डिसीजन है टू लीड, लीड मतलब होता है कि किसी चीज़ को आगे ले जाना। The security pillar out of the seven designated pillar of the revived BIMSTEC has given India's regional aspirations as an orientation away from the stalemated SAARC that has been unable to meet since November 2014, ठीक है। बहुत ही बड़ा ये सेंटेंस है, लेकिन हम इसको तोड़ तोड़ के समझेंगे। इसके पहले मैंने एक लाइन यहाँ पे छोड़ा है, क्या छोड़ा है, द चार्टर इज एक्सपेक्टेड, ये जो घोषणा पत्र है इससे उम्मीद की जा रही है, है ना, ये अपना क्या है, नाउन है, है ना, सिंगुलर है, इस वजह से इज है। तो इससे उम्मीद की जा रही है कि टू हेल्प, ये मदद करेगी किस चीज़ में, इम्पार्ट, इम्पार्ट मतलब क्या होता है, इम्पार्ट मतलब होता है प्रदान करना, जो कि अपना क्या है, एक वर्ब है, क्या है, अपना वर्ब है। ये प्रदान करती है, क्या करती है, a more connected vision, connected मतलब होता है आपस में जुड़ा हुआ, और विजन मतलब क्या होता है, दृष्टिकोण, है ना, दृष्टिकोण मतलब कहने का मतलब कि आगे उसका क्या क्या प्लानिंग है, है ना, प्लानिंग बोल सकते हो। तो to the seven member organisation, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है बिम्स्टेक, ये बोल रहा है कि ये सात मेंबर का ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। और ये क्या कर रहा है कि ये प्रदान, ये जो घोषणा पत्र है इसे उम्मीद की जा रही है कि ये प्रदान करेगी, क्या प्रदान करेगी, एक बहुत ही कनेक्टेड विजन, एक ऐसा दृष्टिकोण, एक ऐसा आइडिया जो बहुत ही सातों देशों ने मिलजुल के बनाया है, एक ऐसा आइडिया जो कनेक्टेड है आपस में, है ना, to the seven member organisation. और ये जो विजन है ये सातों मेंबर ऑर्गेनाइजेशन से कनेक्टेड है। आगे पढ़ते हैं, इम्पार्ट मतलब क्या होता है, प्रदान करना, इम्पार्ट मतलब क्या होता है, प्रदान करना, ठीक है।
अब क्या कह रहा है, the charter and India's decision, जो चार्टर है, जो घोषणा पत्र और भारत का डिसीजन, जो भारत ने निर्णय लिया, क्या निर्णय लिया कि ये लीड करेगी, आगे बढ़ेगी। क्या आगे बढ़ेगी, किस चीज़ को लीड कर, किस चीज़ को लेकर आगे बढ़ेगी, द सिक्योरिटी पिलर, पिलर मतलब होता है आधार, है ना, जो सुरक्षा का आधार है ना, उस आधार को, सुरक्षा को लेकर ये आगे बढ़ेगी। Out of the seven designated pillar, designated मतलब होता है दिशा निर्देश, है ना, दिशा निर्देश यानी कि डेजिग्नेटेड मतलब होता है कि भाई हमने क्या किया था, सात पिलर, सात आधार बनाए थे, है ना, सात आधार का बनाने का डेजिग्नेशन किया था, यानी कि दिशा निर्देश दिए थे, ठीक है। अब उसमें से जो सिक्योरिटी पिलर है, जो सिक्योरिटी आधार है, जो सिक्योरिटी जैसे सात आप बोल लो कि सात उन्होंने बोला कि ये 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 काम हम करेंगे, उसमें सिक्योरिटी भी था कि भाई हम अपनी सिक्योरिटी पे ध्यान देंगे। उसी सिक्योरिटी आधार को लेते हुए भारत ने क्या किया है कि भाई हम इसी को लेके आगे बढ़ेंगे। किस चीज़ में, ऑफ द रिवाइव बिम्सटेक, यानी कि अभी जो रिवाइव किया गया है, यानी कि बिम्स्टेक को जो दोबारा से स्टार्ट किया गया है, जो पुनर्जीवित किया गया है, बहुत दिन से इसकी बैठक नहीं की जा रही थी, तो इस बार जो बैठक ही हुई है ये बोल सकते हो आप, है ना। सबसे अच्छा आप इसको बोलो री इंट्रोडक्शन, यानी कि दोबारा से इसको इंट्रोड्यूस करना। क्या है यहाँ पे, री इंट्रोड्यूस करना, री इंट्रोड्यूस करना, दोबारा से इंट्रोडक्शन दिया गया है ना बिम्स्टेक का। हैज़ गिवन, इसने दिया है, है ना, द ये जो घोषणा पत्र है इसने दिया है, क्या दिया है, India's regional aspiration, aspirational aspirations, यानी कि भारत का जो क्षेत्रीय महत्वाकांक्षा है, ये अपने क्षेत्र में, यानी कि ये अपने देश में क्या-क्या महत्वाकांक्षा रहता है ना, तो उस महत्वाकांक्षा को दिया है। क्या दिया है, ए न्यू ओरिएंटेशन, यानी कि एक नया दिशा, दिशा निर्देश दिया है। दोनों का मतलब सेम ही है, है ना, ये और ये दोनों का मतलब सेम ही है। यानी कि क्या करें कि अच्छा आगे पहले पढ़ लेते हैं फिर पूरा समझेंगे। अवे फ्रॉम, अवे मतलब दूर होना, फ्रॉम द इंस्टॉलमेंट, इंस्टॉलमेंट मतलब होता है रुका हुआ, है ना, रुका हुआ। सार्क, है ना, जो सार्क है वो रुका हुआ है, कब से रुका हुआ है, सार्क की मीटिंग कब से नहीं हुई है। डैट हैज़ बिगेन अनेबल, जो कि अनेबल है, है ना, अनेबल मतलब जो, जो योग्य नहीं है, टू मीट सिंस नवंबर 2014, यानी कि सार्क की जो मीटिंग है, है ना, वो रुकी हुई है। कब से रुकी हुई है, नवंबर 2014 से। अब हम चीज़ों को पूरा समझते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो कि एक घोषणा पत्र आया है ना, और इंडिया का जो डिसीजन है कि भाई ये सिक्योरिटी का जो पिलर है, आधार है, है ना, out of the seven designated pillar, यानी कि जो सात दिशा निर्देश दिए गए थे उसमें से भारत ने बोला कि मैं सिक्योरिटी पिलर को लीड करूँगा, आगे लेकर जाऊँगा। तो इसने क्या किया है कि री इंट्रोड्यूस किया है, है ना, री इंट्रोड्यूस जो बिम्स्टेक को किया गया था उसमें ये सारी चीज़ें बताई गई थी। अब इसने क्या किया है कि इन सारी चीज़ों ने भारत को दिया है, क्या दिया है कि ये रीजनल एस्पिरेशंस रख सके, यानी कि ये भारत सोच रहा है कि हम अपने देश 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 में ये ये चीज़ें करेंगे, है ना। तो रीजनल यानी कि अपने क्षेत्र में इसकी महत्वाकांक्षाओं को ऊपर लेके जाता है। ए न्यू ओरिएंटेशन यानी कि इसके जो दिशा निर्देश है, अपने रीजन में कैसे क्या काम करना है, इसको एक नया दिशा निर्देश देता है। उस चीज़ से दूर है ना कि भाई सार्क की जो मीटिंग है वो मीटिंग नवंबर 2014 से क्या हुई है, रुकी हुई है, है ना। तो भाई सार्क की मीटिंग तो ऑलरेडी रुकी हुई है नवंबर 2014 से। तो अब उससे अलग बिम्स्टेक की एक मीटिंग हुई जहाँ पे सात पिलर्स रखे गए थे, जहाँ पे भारत ने बोला कि हम सिक्योरिटी पिलर को लेके आगे बढ़ेंगे। अब चीज़ों को समझते हैं क्या कह रहे हैं। कोहेशन, कोहेशन मतलब होता है एकजुटता, है ना, यूनिटी। कोहेशन मतलब होता है यूनिटी, है ना। इम्बैलेंस, असंतुलन, एस सी ओ कम करना, एप्रीहेंशन, शंका। उसके बाद होता है चार्टर, चार्टर मतलब होता है अपना घोषणा पत्र, प्रोमिसेस वादा करना। इसके बाद आता है अनसर्टेनिटीज यानी कि जो निश्चित नहीं हो, अनिश्चित हो, इम्पार्ट, इम्पार्ट प्रदान करना, विजन, विजन दृष्टिकोण। इसके बाद फिर से डेजिग्नेटर दिशा निर्देश, रिवाइव मतलब पुनर्जीवित करना, री इंट्रोड्यूस करना, दोबारा से उसकी चीज़ों के बारे में बताना, एस्पिरेशंस, एस्पिरेशंस मतलब होता है महत्वाकांक्षा, एस्पिरेशंस मतलब होता है महत्वाकांक्षा और ओरिएंटेशन मतलब होता है दिशा निर्देश। इंस्टॉलमेंट, इंस्टॉलमेंट मतलब होता है रोकना, रुकना, रोकना, रुकना, इंस्टॉलमेंट, ठीक है। आगे पढ़ते हैं। द न्यू अपॉर्चुनिटी, ये जो नया मौका आया है, इज ऑल्सो ए कॉम्पेंड, ए कॉम्पेंड मतलब होता है साथ साथ, ए कॉम्पेंड मतलब होता है साथ साथ, ए कॉम्पेंड मतलब होता है साथ साथ, ठीक है। तो ये जो न्यू अपॉर्चुनिटी आई है, है ना, इसके साथ साथ क्या है, is also accompanied by its own set of problems, यानी कि ये जो नई अपॉर्चुनिटी आई है, ये जो नए मौके आए हैं, इसके साथ साथ बहुत सारे सेट ऑफ प्रॉब्लम्स भी आए हैं, यानी कि बहुत सारी परेशानियां भी आई हैं। एक कॉम्पेंड साथ साथ। दिस इनहेरेंट, इनहेरेंट मतलब होता है जो साथ ही में आए हैं ना, जो आपके साथ ही में आए, यानी कि जो आपके अंदर हो, है ना। The, the this inherent challenges, ऐसे चैलेंजेस जो इसके साथ ही साथ आए हैं, वर रिफ्लेक्टेड, रिफ्लेक्टेड मतलब होता है किसी चीज़ को प्रदर्शित करना, क्या करना, किसी चीज़ को क्या करना, प्रदर्शित करना, है ना। तो भाई ये जो चैलेंजेज है, जो अंतर्निहित है, जो उसके साथ ही साथ है, ये प्रदर्शित करते हैं, क्या प्रदर्शित करते हैं, in the time taken to finalise the charter, यानी कि ये जो न्यू चैलेंजेज है, है ना, इस ये प्रदर्शित करते हैं कि भाई जो चार्टर है, जो घोषणा पत्र है, इसमें क्या है कि भाई इसमें कितना टाइम लिया जाएगा इस चीज़ को फाइनलाइज करने में, फाइनलाइज मतलब कि लास्ट डिसीजन लेने में प्रॉब्लम हो सकती है।
One of the key factor was the Rohingya crisis that has weakened bilateral Bangladesh Myanmar ties. क्या करा है कि सबसे महत्वपूर्ण जो फैक्टर्स है, है ना, जो मुद्दा है कि जो रोहिंग्या क्राइसिस हुआ है ना, क्राइसिस मतलब होता है कोई बहुत ही ज़्यादा मुश्किल वक्त, जिसने क्या किया है वीकेंड बायलेटरल, वीकेंड मतलब होता है कमज़ोर कर देना, इसने कमज़ोर कर दिया है, है ना, जो रोहिंग्या क्राइसिस है इसने कमज़ोर कर दिया है। बायलेटरल मतलब होता है द्विपक्षीय, यानी कि दो लोगों के बाद, यानी कि बांग्लादेश म्यांमार की जो टाइज है, जो संबंध है, टाइज बोले तो संबंध आप बोलो, जो संबंध है इसको किसने कर दिया है, कमज़ोर कर दिया है। अब यहाँ पे हम चीज़ों को समझेंगे कि बांग्लादेश और म्यांमार इसके साथ ही हैं, साथ ही बोले तो बिम्स्टेक के मेंबर हैं, ठीक है, क्या बोले, बिम्स्टेक के मेंबर हैं। तो इसने क्या किया है कि रोहिंग्या जो क्राइसिस हुआ इससे क्या हुआ कि बांग्लादेश और म्यांमार के जो संबंध है उसको कमज़ोर कर दिया है। ढाका सीकिंग, सीकिंग मतलब होता है मांग करना, क्या होता है सीकिंग मतलब मांग करना। क्या मांग कर रहा है ढाका, क्या मांग कर रहा है कि भाई तुम क्या करो, फुल रैपिड रिपेट्रिएशन करो। रिपेट्रिएशन मतलब होता है कि वापसी करो, है ना, वापसी करो ऑफ द रिफ्यूजी, यानी कि जो शरणार्थी है ना उसको तुम वापस लो, ढाका ये मांग कर रहा है। एंड नेपेडिया यानी कि ये जो है म्यांमार की राजधानी है। डिक्लाइंड, डिक्लाइंड मतलब होता है मना कर देना, क्या होता है मना करना या फिर अनिच्छा जाहिर करना, भाई इच्छुक नहीं होना, है ना। तो भाई ये क्या है, अनिच्छा जाहिर कर रहा है टू रिस्पॉन्स पॉजिटिवली, यानी कि ये जो रिस्पॉन्स है ना वो अच्छे तौर पे नहीं दे रहा है, ये निगेटिविटी फैला रहा है। टू इंटरनेशनल प्लीज़, यानी कि पूरी इंटरनेशनल यानी कि पूरी दुनिया से प्लीज़ मतलब हो रहा हो गया मांग करना, ठीक है। पूरी दुनिया से ये मांग कर रही है कि जो रिफ्यूजी तुम यहाँ तुम्हारे यहाँ से जो यहाँ वहाँ भाग रहे हैं ना, तुम उन रिफ्यूजी को क्या करो, रिपेट्रिएशन करो, यानी कि वापस लो। लेकिन जो है म्यांमार जो है इस चीज़ को मानने को तैयार नहीं है। अब आगे चीज़ों को पढ़ते हैं कि अनलाइक, अनलाइक मतलब होता है अपना से अलग, ठीक है, किसी चीज़ से अलग होता है ना तो आप बोलते हो अनलाइक। तो आपने क्या बोला कि जो अनलाइक से अलग, किससे अलग, सार्क से अलग, which is burden by India Pakistan hostilities, यानी कि जो सार्क है उसमें इंडिया और पाकिस्तान दोनों कंट्रीज हैं। अब उसमें क्या है कि बहुत ज़्यादा सार्क में बर्डन हो जाता है, बहुत ज़्यादा चीज़ों को संभालने में मुश्किल हो जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे क्या है कि इंडिया और पाकिस्तान की शत्रुता है। वहाँ से अलग बिम्स्टेक में ऐसा क्या है कि BIMSTEC is relatively free of, यानी कि अगर इससे तुलना करें तो ये मुक्त है। किस चीज़ से मुक्त है? जैसे सार्क में क्या है कि भारत और पाकिस्तान में हमेशा शत्रुता रहती है, इससे अलग, इससे भिन्न क्या है, बिम्स्टेक में मुक्त है। वो किस चीज़ से मुक्त है? सार्क बाइलेटरल, बाइलेटरल मतलब होता है द्विपक्षीय डिसएग्रीमेंट, यानी कि एग्रीमेंट, यानी कि किसी चीज़ को, किसी चीज़ मान लो कि कोई आ, कोई मुद्दा है तो दो कंट्री बोल रही है कि मैं इसमें एग्री हूँ, सहमत हूँ, कोई कंट्री कह रही है कि मैं असहमत हूँ, ठीक है। तो जो बिम्स्टेक है ना वो इस चीज़ से क्या है, बायलेटरल जो डिसएग्रीमेंट होता है, जो असहमति होती है द्विपक्षीयों को, उससे क्या है, ये फ्री है, है ना। और क्या करता है यहाँ पे, जैसे कि सार्क में है कि भाई इंडिया और पाकिस्तान में जैसी शत्रुता देखने को मिलती है, वैसे बिम्स्टेक की जो कंट्रीज है वहाँ पे ऐसी शत्रुता देखने को नहीं मिलती है, ऐसी डिसएग्रीमेंट देखने को नहीं मिलती है। और ये वादा करती है, कौन वादा करती है, बिम्स्टेक वादा करती है। क्या वादा करती है कि to provide India with a cooperative sphere of its own, की ये भाई भारत को प्रदान करेगी। क्या प्रदान करेगी, cooperative sphere of its own, यानी कि इसका जो अपना क्षेत्र है, जो भारत है, उसको सब लोग क्या करेंगे, मिलके हेल्प करेंगे, ठीक है। यहाँ पे कहने का मतलब कि भाई जो यहाँ पे जो मैटर था ना सार्क में, वैसा यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे बिम्स्टेक में एक दूसरे कंट्री जो है एक दूसरे को अपने अपने क्षेत्र में क्या करती है, हेल्प करती है। गिवन द, गिवन मतलब मैंने बताया था ना कि गिवन मतलब क्या होता है, ध्यान में रखते हुए, हमने बोला था ना कॉम्प्लेक्सिटी, कॉम्प्लेक्सिटी मतलब होता है जटिलता, कॉम्प्लेक्सिटी मतलब होता है जटिलता, यानी कि इन जटिलताओं को, इन प्रॉब्लम्स को ध्यान में देखते हुए of domestic and geopolitical factors, यानी कि अगर हम ध्यान से देखें कि जो प्रॉब्लम्स है किससे, घरेलू और राजनीतिक जो भी प्रॉब्लम्स हैं, इन फैक्टर्स को अगर हम ध्यान में दें, दिस स्फीयर विल रिक्वायर, ये जो क्षेत्र है, है ना, ये जो भारत को अलग से मिल रहा है कि भारत को हम लोग सपोर्ट करेंगे, तो ये जो अलग का अधिकार है will require sustained bilateral and group legal discussion. तो इसको ज़रूरत होगी, इसको क्या ज़रूरत होगी, लगातार, सस्टेन मतलब होता है बरकरार रखना। क्या बरकरार रखने की ज़रूरत होगी, बायलेटरल यानी कि द्विपक्षीय और ग्रुप लेवल डिस्कशंस हमें बरकरार रखने की ज़रूरत है, यानी कि हमें जो भी कंट्रीज है बिम्स्टेक में उसको आपस में क्या करना होगा, डिस्कशन करना होगा और द्विपक्षीय वार्तालाप भी करना होगा। किस लिए, ताकि टू प्रिवेंट प्रॉब्लम्स, जो प्रॉब्लम्स हो ना उसको क्या कर सके, दूर रख सकें, दूर कर सकें, है ना, कि भाई जो कंट्रीज के लिए जो भी प्रॉब्लम्स हो उसको हम दूर कर सकें। सच एज रोहिंग्या क्राइसिस, जैसे कि जो रोहिंग्या क्राइसिस है फ्रॉम बिकमिंग इम्पेडिमेंट, तो ये क्या बन गया था, ये जो इसको रोकना है, क्या रोकना है, जो रोहिंग्या क्राइसिस है तो इसे बिकम यानी कि बनने से क्या इम्पेडिमेंट, इम्पेडिमेंट मतलब होता है बाधा, to the smooth delivery of economic and security outcomes, outcomes मतलब होता है परिणाम, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि जैसे कि हम क्या करेंगे कि हम जो ये रो, रोहिंग्या क्राइसिस है इसको बनने नहीं देंगे। क्या नहीं बनने देंगे, बाधा नहीं बनने देंगे। किस चीज़ में, कि हम स्मूथली यानी कि अच्छे से डिलीवरी कर सके, अच्छे से कर सके, कि क्या कर सके, इकोनॉमिक और सिक्योरिटी जो आउटकम्स है ना, यानी कि हमारे जो सातों देश हैं उनकी जो इकोनॉमिक और जो सुरक्षा को लेकर जो अच्छे परिणाम आएंगे ना, उस परिणाम को हम जो रोहिंग्या क्राइसिस है इस क्राइसिस को उस परिणाम में बाधा नहीं आने देंगे, ठीक है। आगे पढ़ते हैं।
इंडिया टू भारत को भी will have to ensure, Bharat को भी इंश्योर करना होगा, सुनिश्चित करना होगा। इंश्योर मतलब होता है सुनिश्चित करना। इक्वली सस्टेन्ड पॉलिटिकल इंगेजमेंट, यानी कि भारत को भी सुनिश्चित करना होगा कि ये राजनीतिक तौर पे क्या हो सके, भागीदारी कर सके। इंगेजमेंट मतलब भागीदारी कर सके, क्या कर सके, भागीदारी कर सके विथ पार्टनर्स, किसके साथ, अपने पार्टनर के साथ, सच एज नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश। यानी कि भारत को भी चाहिए कि ये सुनिश्चित कर सके कि ये भागीदारी अच्छे से निभाए नेपाल के साथ, श्रीलंका के साथ और बांग्लादेश के साथ। टू प्रिवेंट, दूर करने के लिए, क्या दूर करने के लिए, एनी डोमेस्टिक, यानी कि वो दूर कर सके कोई भी घरेलू और पॉलिटिकल स्पिल ओवर मतलब प्रभाव, ठीक है, इसका मतलब होता है प्रभाव, है ना। तो वो क्या कर सके, रोक सके किस चीज़ को, जो पॉलिटिकल और अपना डोमेस्टिक प्रभाव होगा ना, प्रतिक्रिया जो भी आउटकम हो गए, फ्रॉम अफेक्टिंग, ताकि अफेक्ट ना कर सके bilateral and group level working relation, ताकि ये अफेक्ट ना कर सके, प्रभाव ना ही डाल सके जो बाइलेटरल और ग्रुप लेवल वर्किंग रिलेशनशिप्स है ना, ये जो सब देश मिलके काम करते हैं उस चीज़ में कोई प्रॉब्लम ना आए, तो भारत को भी भागीदारी निभानी होगी किसके किसके साथ, नेपाल, श्रीलंका और बांग्लादेश के साथ। अच्छा, इसका एक और मतलब हो सकता है एन अन एन अनएक्सपेक्टेड कंसिक्वेंस, एक ऐसा परिणाम जिसकी हमने उम्मीद नहीं की, एक ऐसा परिणाम जिसकी हमने उम्मीद नहीं की। अब हम चीज़ों को समझते हैं क्या हुआ कि एक हमने क्या किया, एक हमने चार्टर लाया है ना, चार्टर लाया, उसमें क्या हुआ, घोषणा पत्र लाया जिसमें बिम्स्टेक में है ना, जिसने क्या किया, री एनर्जाइज कर दिया बिम्स्टेक को, जो 25 साल पुराना हमारा ग्रुपिंग है। अब हमने इस चीज़ को तब किया जब पूरे वर्ल्ड में क्या है, अनसर्टनिटीज है। अब ये जो चार्टर है इसको उम्मीद कर दिया, उम्मीद कर रहा है कि ये बहुत सारी चीज़ें प्रदान करेगा, जैसे कि कनेक्टेड विजन देगा, यानी कि जो सातों देश है ये मिलके कुछ अच्छा विजन बनाएंगे, दृष्टिकोण बनाएंगे, फ्यूचर के लिए सोचेंगे, है ना। अब इसके साथ साथ भारत ने क्या किया है कि ये डिसीजन लिया है कि ये सिक्योरिटी पिलर की तरह काम करेगा, है ना। सात पिलर बनाए गए हैं जिसमें भारत ने बोला कि मैं सिक्योरिटी पिलर को लेकर लीड करूंगा, है ना। अब क्या है कि भाई भारत की जो है वो एस्पिरेशन है, बहुत सारी महत्वाकांक्षाएं हैं अपने देश को लेके। अब क्या है कि भारत ने बिम्स्टेक के जरिए इसको आगे ले जाने की कोशिश की, क्यों? क्योंकि सार्क की जो मीटिंग है वो 2014 से हुई ही नहीं है, रुक गई है। अब ये जो नए मौके मिल रहे हैं भारत को बिम्स्टेक में, इसके साथ साथ बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी हैं, जैसे कि जो भी बिम्स्टेक में निर्णय लिया गया है इसके साथ साथ बहुत सारी चैलेंजेस भी आएंगे।
अब क्या है कि जब हम ये चार्टर जो हम ये घोषणा पत्र जो हम ये निर्णय लेने जा रहे हैं, है ना, कि ये ये सारी चीज़ें करेंगे, उस समय भी ये सारी चीज़ों को देखा गया कि भाई बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेगी हमें। उसमें से एक प्रॉब्लम ये था कि जो रोहिंग्या क्राइसिस है उसने क्या किया कि भारत और जो म्यांमार के जो संबंध है इसको कमज़ोर कर दिया। ढाका क्या बोल रहा है कि जो तुम्हारे शरणार्थी मेरे देश में आए हैं ना, इसको अपने पास ले जाओ, लेकिन जो बांग्लादेश है, जो म्यांमार है, वो रिस्पॉन्ड ही नहीं कर रहा है। अब जो सार्क है उसमें क्या है कि भारत और पाकिस्तान में हमेशा दुश्मनी देखी जाती है, लेकिन बिम्स्टेक में ऐसा नहीं है। बिम्स्टेक में क्या है कि हर कंट्री अपने आप अपने अपने एक दूसरे को हेल्प करती है। अब जो जटिलताएँ हैं उसको देखते हुए डोमेस्टिक और जियोपॉलिटिकल राजनीति से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स है उसको देखते हुए ये क्या है कि हमें क्या करना है कि इसको बरकरार रखना है। यानी कि प्रॉब्लम्स तो है लेकिन हमारा जो एम्बिशन है, जो हमारे आ, हमने जो बनाए हैं कि हमें ये इस चीज़ें करनी है, इसे इसको हमको बरकरार रखना है, है ना। हमें क्या करना है, बहुत सारा डिस्कशन करना है आपस में ताकि हम इन सारी प्रॉब्लम्स को दूर रख सकें। अब क्या है कि भारत को भी आ, मतलब इक्वली बराबर का साथ निभाना होगा बिम्स्टेक में, ताकि हम क्या कर सके कि बहुत सारे जो प्रॉब्लम्स हैं ना उनको भी हम भी दूर कर सकें। भारत की तरफ से हमें नेपाल, श्रीलंका और बांग्लादेश से अच्छे संबंध बनाने चाहिए ताकि हम क्या करें, स्पील स्पाइल ओवर कर सकें, यानी कि ऐसे परिणाम को दूर रख सकें जो गलत हो सकते हैं, जो हमारे टाइज को ख़राब कर सकते हैं। अब चीज़ों को समझते हैं फिर से। फिर से मैं आपको वो कैब समझाती हूँ, याद करो क्या क्या याद है अभी तक। देखो कोहेशन बताओ, कोहेशन मतलब क्या होता है? कोहेशन मतलब एकजुटता। इम्बैलेंस मतलब क्या बताया था मैंने? असंतुल असंतुलन, है ना, जो संतुलित नहीं हो। चार्टर मतलब घोषणा पत्र, प्रॉमिस मतलब वादा, ठीक है। अनसर्टेनिटीज यानी कि जो सर्टेन नहीं है, अनिश्चित हो। इम्पार्ट प्रदान करना, देना। विजन दृष्टिकोण यानी कि किसी चीज़ को लेके प्लानिंग बनाना। इसके बाद है अपना पिलर, पिलर मतलब होता है आधार। डेजिग्नेटेड मतलब होता है दिशा निर्देश। रिवाइव मतलब होता है पुनर्जीवित करना, रिवाइव करना, जान फूंक देना। एस्पिरेशन मतलब होता है, एस्पायरेशन, एस्पायरेशन मतलब होता है महत्वाकांक्षा। ओरिएंटेशन मतलब होता है दिशा निर्देश। इंस्टॉलमेंट मतलब होता है रोकना, इंस्टॉलमेंट मतलब होता है रोकना, इंस्टॉलमेंट मतलब होता है रोकना। एक कंपेंड मतलब होता है साथ साथ। इनहेरेंट मतलब होता है अंतर्निहित, जो ऑलरेडी आपके अंदर हो। रिफ्लेक्ट मतलब होता है चीज़ों को प्रदर्शित करना, दिखाना।
वीकेंड मतलब होता है कमज़ोर करना, बाइलेटरल मतलब होता है द्विपक्षीय, टाइज मतलब होता है संबंध, सीकिंग मतलब होता है मांग करना, सीकिंग मतलब होता है मांग करना, रिपेट्रिएशन मतलब होता है देश वापसी, रिफ्यूजीज शरणार्थी, डिक्लाइंड मतलब होता है मना कर देना, प्लीज़ मतलब होता है याचिका मांग करना, अनलाइक मतलब होता है से भिन्न से अलग, हॉस्टिलिटी मतलब होता है शत्रुता, हॉस्टिलिटी मतलब होता है शत्रुता, ठीक है। इसके बाद होता है फ्री मतलब होता है आज़ाद, है ना। इसके बाद स्फेयर मतलब होता है क्षेत्र, स्फेयर मतलब होता है क्षेत्र, गिवन मतलब होता है ध्यान में रखते हुए, है ना। कॉम्प्लेक्सिटी मतलब होता है जटिलता, कॉम्प्लेक्सिटी मतलब होता है जटिलता, कॉम्प्लेक्सिटी मतलब होता है जटिलता। जियोपॉलिटिकल राजनीति से संबंधित, सस्टेन मतलब होता है बरकरार रखना, इम्पेंडमेंट मतलब होता है बाधा, इम्पेंडमेंट मतलब होता है बाधा, आउटकम मतलब होता है परिणाम, आउटकम मतलब होता है परिणाम, इंगेजमेंट मतलब होता है भागीदारी और स्पाइल भर मतलब होता है ऐसा परिणाम जिसकी हमने उम्मीद नहीं की है, ठीक है। बताओ इसमें से सारे के सारे याद हुए कि नहीं बताओ। एक कंपेंड मतलब क्या हुआ बताओ तुम, सीकिंग क्या हुआ, हॉस्टिलिटीज़ क्या हुआ बताओ, रिफ्यूजी क्या हुआ बताओ, रिफ्लेक्टेड क्या हुआ, सब बताओ, ठीक है। आगे पढ़ते हैं। विथ his call, है ना, कॉल मतलब होता है मांग करना, for a BIMSTEC free trade agreement, यानी कि मांग किया क्या कि बिम्स्टेक की जो कंट्रीज है वहाँ पे क्या हो, हम एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करें, एक ऐसा एग्रीमेंट करें जिसमें हमें फ्री ट्रेड का यानी कि हम व्यापार ऐसा करें कि जो बहुत बढ़िया से हो, है ना, उसकी मांग की। किसने मांग की, है ना, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने मांग की। हैज़ आउटलाइंड, आउटलाइंड मतलब होता है चीज़ों को, किसी चीज़ों को हाईलाइट करना, ठीक है, रेखांकित करना। जैसे मैंने कहा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, ये मैंने क्या कर दिया, आउटलाइंड कर दिया, यानी कि रेखांकित कर दिया, चीज़ों को हाईलाइट कर दिया, ठीक है। तो भाई प्रधानमंत्री ने हाईलाइट किया, क्या हाईलाइट किया, उन्होंने बोला कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करो। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कि मान लो दो कंट्रीज हैं, उनके बीच में एक्सपोर्ट इंपोर्ट आता होता है, तो उनके बीच में कोई भी बाधाएँ हैं ना, तो उस बाधाओं को दूर करने के लिए ऐसा एग्रीमेंट किया जाता है, ठीक है। इंडियाज़ विज़न, इंडिया का जो विज़न है, यानी कि इंडिया का जो सोच है, इंडिया का जो दृष्टिकोण है, क्या का, बोल्स्टर, बोल्स्टर मतलब होता है बढ़ाना, बोल्स्टर मतलब होता है बढ़ाना, बोल्स्टर मतलब होता है इंक्रीज करना, आगे ले जाना, प्रोत्साहित करना, ठीक है। Trade connectivity in the grouping, यानी कि क्या कह रहा है कि उन्होंने मांग की है ना, मांग के साथ साथ उन्होंने बोला कि बिम्स्टेक फ्री एग्रीमेंट करना चाहिए। इसके साथ ही प्राइम नरेंद्र मोदी ने बोला कि उन्होंने रेखांकित किया कि भाई भारत जो है, भारत का दृष्टिकोण है कि वो मजबूत करे, आगे ले जाए किस चीज़ को, जो ट्रेड कनेक्टिविटी है ना, यानी कि हर देश का जो कनेक्टिविटी होता है ना, इसको आगे ले जाए कि बहुत बढ़िया से चलें इन दिस ग्रुप, यानी कि ये ग्रुप में जो ग्रुप है ना, जो कंट्रीज हैं, इनके बीच में अच्छा से ट्रेड कनेक्टिविटी हो, इसकी उन्होंने मांग की।
अब बताओ क्या हुआ, बोस्टर मतलब प्रोत्साहित करना, आगे ले जाना, आउटलाइन मतलब होता है रेखांकित करना, कॉल मतलब होता है मांग करना, ठीक है। N F T A shaping free trade agreement, spanning, spanning मतलब होता है रेंज, स्पैनिंग मतलब होता है रेंज, ठीक है। यानी कि मैंने बोला यहाँ से यहाँ दूर, यानी कि इसकी रेंज क्या है, स्पैनिंग क्या है, यहाँ से लेके यहाँ, ठीक है। तो एंड जो F T A free trade agreement का जो स्पैनिंग है, यानी कि उसकी जो रेंज है, है ना, कि भाई इतना ही दूर तक हम इसको आ, लागू कर सकते हैं। The maritime resource rich members such as Myanmar and Sri Lanka could bring dramatic gains for all members. क्या कह रहा है कि अपना, लेकिन अगर हम यहाँ पे पूरा यहाँ से यहाँ तक पढ़ें, है ना, तो यहाँ पे ये स्पैनिंग, यहाँ पे तुम्हारा ये नहीं दिखा रहा है रेंज, यहाँ पे स्पैनिंग का मतलब होता है सम्मिलित होना, ठीक है, सम्मिलित होना। कभी-कभी एक वर्ड के बहुत सारे हिंदी मीनिंग निकल के आते हैं, हमें देखना होता है कि हमारा इसके अकॉर्डिंग क्या होता है। जब हम पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक पढ़ेंगे तो हमें समझ में आता है कि जो एफ टी ए है फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, ये सम्मिलित करता है किस चीज़, क्या क्या इसके अंदर है। The maritime resource rich members, यानी कि जो एफ टी ए हैं उसके अंदर जो मैरीटाइम यानी कि समुद्र रिसोर्स, रिसोर्स मतलब होता है जरिया, है ना, कि इसमें जो है मैरीटाइम रिसोर्सेज यानी कि जिसके पास बहुत सारे मैरी समुद्री रिसोर्सेज हैं वो मेंबर्स इसके अंदर हैं, जैसे कि म्यांमार और Sri Lanka. Could bring dramatic gains for all members, यानी कि ये दोनों क्या कर सकते हैं, ला सकते हैं क्या, ड्रामेटिक मतलब बहुत ही बड़ा, है ना, बहुत ही बड़ा गेंस मतलब होता है मुनाफा फॉर ऑल मेंबर्स, यानी कि ऑल जितने भी इसके मेंबर्स हैं, है ना, उसके लिए म्यांमार और श्रीलंका जो है बहुत अच्छा गेंस मुनाफा लेकर आ सकते हैं। एक कोस्टल शिपिंग, कोस्टल बोले तो समुद्र से रिलेटेड जो हम शिपिंग करते हैं ना, समुद्र, एक सम, किसी एक देश के समुद्र से वस्तु लेकर दूसरे देश के समुद्र तक पहुंचाते हैं, वो होता है कोस्टल शिपिंग। इकोसिस्टम, ये जो इकोसिस्टम है यानी कि जो कोस्टल शिपिंग का जो अपना तरीका होता है, इकोसिस्टम बोले तो तरीका। And and interconnected electricity grid in addition to the adopted master plan for transport connectivity have the potential to boost intra regional trade and economic ties. क्या कह रहा है कि हमारे पास हमारे पास बहुत सारे प्लान्स हैं, है ना, जैसे कि हमारे पास कोस्टल शिपिंग इकोसिस्टम है, यानी कि हम हम क्या कर सकते हैं, समुद्र के रास्ते से एग्रीमेंट कर सकते हैं, फ्री ट्रेड कर सकते हैं। इलेक्ट्रिसिटी यानी कि देखो एक तो हो गया कोस्टल से रिलेटेड, एक हो गया इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड बोले एसिड डिलीवरी, है ना, जो इलेक्ट्रिसिटी के तौर पे हो, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी जैसे हम कोस्टल का यूज़ करके करते हैं ना, वैसे कुछ समझ लो, ठीक है। तो ऐसी डिलीवरी हो, है ना। इसके साथ साथ क्या है हमारे इन एडिशन मतलब होता है के साथ साथ हमने क्या किया है, एडॉप्ट किया है। क्या एडॉप्ट किया है, एक मास्टर प्लान एडॉप्ट किया है। किस चीज़ के लिए, ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी के लिए, यानी कि हमने जो ट्रांसपोर्ट किया, हमारा ट्रांसपोर्ट कैसे हो, इसके लिए हमने एक मास्टर प्लान किया है। हैव द पोटेंशियल, पोटेंशियल मतलब क्षमता, और इन सारी चीज़ों में क्षमता है, क्या क्षमता है, टू बूस्ट, बढ़ाने का, बूस्ट मतलब होता है बढ़ाना, inter regional trade and economic ties, यानी कि ये क्या करेंगे, हमारे इंट्रा रीजनल इकोनॉमिक, हमारे जो ट्रेड है, व्यापार है, उसको मजबूत करेंगे और हमारी इकोनॉमिक जो संबंध है उसको मजबूत करेंगे। क्या कह रहा है कि हमने क्या किया है, कोस्ट, हमारे पास कोस्टल इकोसिस्टम हो गया, इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड हो गया, ये हम किस चीज़ की बात कर रहे हैं, ओनली फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में क्या क्या आ रहा है इस चीज़ की बात कर रहे हैं। और इसके साथ साथ हमने मास्टर प्लान बनाया ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी से। अब ये तीनों मिलके क्या करेंगे, इनके पास इतनी क्षमता है कि हमारे ट्रेड व्यापार को ये और भी ऊंचाई पर लेकर जा सके हैं, ठीक है। अब क्या कर रहा है देखो, हैविंग वॉक्ड अवे, अब वॉक्ड अवे मतलब होता है दूर जाना, ठीक है, दूर जाना। कोई बोलता है ना कि मैंने, मेरी ऑफिस की मीटिंग थी और मैं वहाँ से वॉक्ड अवे हो गया, यानी कि हट गया, निकल गया। From mega trade blocs, blocs मतलब होता है गुट, ठीक है, गुट, ग्रुप, है ना। तो क्या हुआ कि उससे दूर जाने के बाद such as the China led R C E P New Delhi's willingness to explore, explore मतलब होता है पता लगाना, and F T A within the framework, framework मतलब होता है ढांचा, of a near home regional grouping में प्रोवाइड ग्रेटर एकोमोडेशन। एकोमोडेशन मतलब बोल सकते हो ऐसी चीज़ जो सब, सब के सब क्या कर सके, एक्वायर कर सके, ठीक है, कि सब क्या करे, सब के सब कंट्री क्या कर सके, उसको एडजस्ट कर सके, ठीक है, उसको एडॉप्ट कर सके, इसका मतलब ये होता है, ठीक है। तो क्या हुआ कि उसने क्या किया कि दूर जाने के बाद वॉक्ड अवे हो गया कि भाई मैं इसमें पार्टिसिपेट नहीं करूँगा। क्या पार्टिसिपेट करूँगा, एक मेगा ट्रेड ग्रुप बना था, ब्लॉक बना था, जैसे कि R C E P China led, यानी कि चाइना ने इसे स्टार्ट किया था, लेड मतलब जिस जो उसे लीड करता हो, तो चाइना ने इसे स्टार्ट किया था। न्यू दिल्ली उससे दूर चला गया कि भाई मैं तो इसमें हिस्सेदारी नहीं करूँगा। अब जो न्यू दिल्ली की इच्छा है, विलिंगनेस मतलब होता है इच्छा, विलिंगनेस मतलब होता है इच्छा कि भाई भारत, न्यू दिल्ली चाहता है कि वो पता लगाए, क्या पता लगाए, एन एफ टी ए विदिन जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है, है ना, कि वो नए नए फ्री ट्रेड एग्रीमेंट को एक्सप्लोर कर रहा है, पता लगा रहा है कि मैं और क्या क्या एग्रीमेंट कर सकता हूँ विद इन द फ्रेमवर्क, यानी कि ढांचा, एक ऐसे ढांचे में कि जो सुटेबल हो, कैसा सुटेबल हो, for a near home regional grouping, यानी कि उसके मतलब इंडिया कंट्री के आसपास जो भी कंट्रीज हैं, है ना, उसके आसपास जो भी कंट्रीज है उस कंट्रीज को ग्रुप बना के उसका ढांचा तैयार करके उसके साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट बनाने के लिए भारत का इच्छा जाहिर कर रहा है और ऐसी ऐसी कई चीज़ों को वो पता लगा रहा है। और ये क्या कर सकती है, ये प्रोवाइड कर सकती है, दे सकती है, क्या दे सकती है, ग्रेटर एकोमोडेशन, मतलब एक ऐसी एकोमोडेशन, एक ऐसा एडोप्टेशन जो मल्टी पार्टी इंटरेस्ट हो, यानी कि जो भी कंट्रीज इसमें हो ना, सारी कंट्रीज की इंटरेस्ट, यानी कि सारे कंट्रीज के फ़ायदे से फ़ायदे से ये जुड़ा हुआ एफटीए हो, ऐसा इंडिया एक्सप्लोर करने की कोशिश कर रहा है। द सिक्योरिटी एंड, अच्छा इंटरेस्ट मतलब होता है किसी के हित में, ठीक है, इंटरेस्ट मतलब होता है अपने हित में, अपने फ़ायदे के लिए। The security and trade relation, relation from the trouble SAARC and SAFTA experiences also ought to serve BIMSTEC well in the long run. क्या कह रहा है वो, क्या कह रहे हैं यहाँ से यहाँ तक कि एक सिक्योरिटी एंड ट्रेड रिलेटेड हमने लेसन सीखा, क्या लेसन सीखा कि जो ट्रबल्ड सार्क, यानी कि जो सार्क में बहुत सारी परेशानियां हैं और साफ्टा एक ग्रुप बना था, इनका जो एक्सपीरियंस हमने लिया, ये इस एक्सपीरियंस से हमने ये लेसन लिया, सिक्योरिटी और ट्रेड रिलेटेड रिलेशन लिया। देखो चीज़ों को समझो, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है यहाँ से यहाँ तक। क्या कह रहा है कि the security and trade related lessons जो हमने सीखे, जो सिक्योरिटी से और जो व्यापार से संबंधित जो हमने लेसन यानी कि शिक्षाएं, यानी कि कभी कोई गलत चीज़ें होती हैं तो हम उसे सीखते हैं ना, तो जो सिक्योरिटी और ट्रेड से रिलेटेड जो हमने सीखा, किससे सीखा, इससे फ्रॉम जो सार्क है, ट्रबल सार्क है, यानी कि जो सार्क में परेशानियां चल रही हैं और जो साफ्टा है, इनसे जो हमने सीखा, उनसे जो हमें एक्सपीरियंस हुआ, ऑल्सो ऑट, ऑट मतलब होता है आ, सकना, ठीक है, आप बोल सकते हो। टू सर्व, ये क्या कर सकती है कि ये सर्व कर सकती है, आगे ले जा सकती है, क्या आगे ले जा सकती है, BIMSTEC in well in the long run, यानी कि लंबे समय, लंबे दूरी के लिए बिम्स्टेक को हम आगे ले जाकर जा सकते हैं। यानी कि क्या करें कि हमने एक लेसन सीखा, क्या लेसन सीखा, सिक्योरिटी और ट्रेड रिलेटेड लेसन सीखा, जो सार्क में ट्रबल चल रहे हैं और जो साफ्टा में से हमने जो एक्सपीरियंस लिया, ये दोनों मिलके बिम्स्टेक को लंबे समय तक, लंबे रेस का घोड़ा बनाने में हमें मदद कर सकती हैं। अल्टीमेटली अल्टीमेटली दाऊ, हालांकि for the revived grouping to realise its trade and economic potential, हालांकि क्या है कि ये जो रिवाइव्ड यानी कि दोबारा से जो री इंट्रोडक्शन किया, दोबारा से जो बहुत सारी चीज़ें, नई नई चीज़ें जो बिम्स्टेक में लाई गई है इस ग्रुप में, इससे ये मालूम पड़ता है कि इसका जो ट्रेड व्यापार है और जो इसका इकोनॉमिक से लेकर जो क्षमताएं हैं, पोटेंशियल मतलब होता है क्षमता, India will have to take a leadership role in assuaging any apprehension among the smaller member of intra group power imbalance and strive to facilitate greater cross border connectivity and follow of investments by the lowering barriers to the movement of people and good. क्या कह रहा है कि भारत को क्या करना पड़ेगा, है ना, कि भारत को लीडर की भूमिका निभानी पड़ेगी, लीडरशिप की भूमिका निभानी पड़ेगी ताकि ये कम कर सके। असियोजिंग मतलब कम करना, अगर कोई भी डाउट हो, कोई भी शंका हो, उसको कम कर सके। किस चीज़ में? Smaller members of intra group power, यानी कि जो स्मॉलर यहाँ ग्रुप में जो स्मॉल मेंबर्स है, यानी कि जो छोटी कंट्रीज हैं, है ना, इंट्रा ग्रुप मतलब होता है इन दिस ग्रुप, यानी कि इस ग्रुप के जो भी मेंबर्स हैं, है ना, तो इस में इस ग्रुप के जो छोटे मेंबर्स हैं उनके अंदर अगर कोई भी डाउट आता है ना, उस डाउट को क्या करे, भारत कम कर सके, ऐसी लीडरशिप की इसको भूमिका निभानी पड़ेगी। और पावर का जो इम्बैलेंस है कि भाई हर कंट्री बोलती है कि मुझे ज़्यादा पावर दो, मुझे ज़्यादा पावर दो, तो ये जो असमानता है इस चीज़ को कम कर सके और प्रयास कर सके। स्ट्राइव मतलब होता है प्रयास करना, स्ट्राइव मतलब होता है प्रयास करना, फैसिलिटेट करने का यानी कि प्रदान करने का, क्या प्रदान करने का, चीज़ों को देने का, क्रॉस बॉर्डर यानी कि सीमा पार, सीमा पार कनेक्टिविटी प्रदान करे, यानी कि सीमा पार अगर इंडिया चाहता है कि हम बांग्लादेश में ट्रेड करें, बांग्लादेश चाहता है कि म्यांमार में ट्रेड करे, तो ऐसी कनेक्टिविटी को फैसिलिटेट दे, ऐसी भी इंडिया को आ, सोचनी चाहिए। एंड फ्लो ऑफ इन्वेस्टमेंट यानी कि जो इन्वेस्टमेंट हो, है ना, उसका जो फ्लो हो वो हमेशा बना रहे। बाय लोअरिंग बैरियर्स, बैरियर्स मतलब होता है बाधाएं, ठीक है, तो बाधाओं, जो भी बाधाएं हैं ना, इसको कम करने, कम, कम करे Bharat. To the movement of people and goods, यानी कि जो भी मूवमेंट होता है लोगों का और सामान का, मान लो कि म्यांमार के लोग चाहते हैं कि भारत में आके हम करें ट्रेड, बांग्लादेश के चाहते हैं कि भारत में आके करें ट्रेड, तो ऐसी जो मूवमेंट है ना, इन बाधाओं को क्या करें, भारत कम करे, है ना। तो ऐसी लीडरशिप की भारत को भी भूमिका निभानी होगी। अब चीज़ों को समझते हैं। क्या हुआ कि आ, मोदी जी ने बोला कि हम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करना चाहते हैं और इन्होंने इस चीज़ पे जोर दिया कि हम ट्रेड कनेक्टिविटी, कनेक्टिविटी को बढ़ाना चाहते हैं। अब जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है इसमें बहुत सारे लोग मेंबर्स हैं, जिसमें क्या है कि दो ऐसे मेंबर्स हैं जिनके पास क्या है, कोस्टल रिच है, यानी कि मैरीटाइम रिसोर्सेज रिच है, यानी कि समुद्र से रिलेटेड इनके पास बहुत सारी चीज़ें हैं, है ना। अब इससे क्या होता है कि बाकी के जो मेंबर्स हैं ना, इनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है।
अब जो ये फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है इसमें क्या क्या है, कोस्टल शिपिंग इकोसिस्टम है, इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड है, मास्टर प्लान है ट्रांसपोर्ट कनेक्टिविटी के। अब इसमें क्या है कि इन तीनों में इतनी क्षमता है कि ये तीनों क्या कर सकते हैं, व्यापार और इकोनॉमिक टाइज को अच्छे बना सकते हैं। भारत ने क्या किया कि चाइना ने एक ग्रुप बनाया आरसीईपी करके। भारत ने बोला कि तुम अपना बनाते रहो, मैं इसमें नहीं रहूँगा। भारत ने इच्छा जाहिर की कि मैं नई नई चीज़ों को पता लगाऊंगा, एक्सप्लोर करूंगा, है ना, ताकि हमारे जो नियर होम रीजनल ग्रुपिंग है उसमें हम ट्रेड और अपना इकोनॉमी अच्छे से बढ़ा सकें। अब क्या हुआ कि जो सिक्योरिटी लेड ट्रेड हमने जो थी लेसन सीखा कि सार्क और साफ्टा से, इन दोनों ग्रुप से हमने लेसन सीखा कि भाई अब और इस लेसन को हम बिम्स्टेक में यूज़ करेंगे, जिससे क्या होगा, बिम्स्टेक बहुत लंबे रन तक चलेगा। अब क्या है कि अल्टीमेटली अगर हम लास्ट में बात करें तो भारत को भी क्या करना होगा कि महसूस करना होगा कि भाई ये जो व्यापार और इकोनॉमिक पोटेंशियल है इसको कैसे अच्छा बनाएं। इसको लीडरशिप की भूमिका निभानी पड़ेगी कि अगर कोई भी डाउट है बिम्स्टेक कंट्रीज़ के अंदर तो उस डाउट को दूर कर सकें। लोग अगर चाहते हैं एक कंट्री से दूसरे कंट्री में जाना बिम्स्टेक ग्रुप मेंबर के, तो उनके लिए सहूलियत प्रदान करें और कोई भी अगर बाधाएं हैं तो उसको दूर करें। अब चीज़ों को समझो, ये बताओ बैरियर मतलब क्या बताया मैंने, बाधा। बैरियर मतलब क्या बताया मैंने, बाधा बताया, ठीक है। इंटर ग्रुप मतलब ग्रुप रिलेटेड है ना। क्रॉस बॉर्डर सीमा पार, फैसिलिट मतलब फैसिलिटीज़ देना, ये पढ़ने की जरूरत नहीं है। इसके बाद अपना क्या है, इंटरेस्ट। इंटरेस्ट तो आपको पता ही होगा। विलिंगनेस याद कर लो, विलिंगनेस मतलब होता है इच्छा, एक्सप्लोर मतलब होता है पता लगाना, पोटेंशियल मतलब होता है क्षमता, पोटेंशियल मतलब होता है क्षमता, बताओ आपके अंदर कितनी पोटेंशियल है। वॉक्ड अवे मतलब दूर हो जाना, दूर चले जाना। इसके बाद बोल्स्टर मतलब होता है मजबूती, आगे बढ़ाना, बोल्स्टर मतलब होता है आगे बढ़ाना, मजबूत करना। गेंस मतलब होता है फ़ायदा, आउटलाइन मतलब होता है रेखांकित करना, कॉल मतलब होता है मांग करना, ठीक है। तो ये बताओ कि इसमें से कितने आपको वोकैब याद करा दिए मैंने, ये ज़रूर बताइएगा आप लोग, है ना। एक बार फिर से रिपीट करा दूँ क्या, फिर वीडियोस लंबी चली जाएंगी, ठीक है। आप लोग बताना कमेंट में आपको कितना फ़ायदा हुआ इस नए टेक्निक से, फिर हम इसको कंटिन्यू करेंगे। ऑल द बेस्ट गाइज। बाकी जो मैंने ओलिव का बताया आप लोग लिंक से एक बार उसको चेकआउट कर लेना, क्योंकि आपकी वैलिडिटी डबल कर दी गई है उनके द्वारा। All the best guys.